नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mohit Rai और स्वागत है आपका InFocus Civil Academy ICA में। दोस्तों, आज हम लोग Indian Geography का एक ऐसा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपके परीक्षा के लिहाज से बेहद इम्पोर्टेंट होता है। इसमें आपको विभिन्न परीक्षाओं में कई सारे प्रश्न इस चैप्टर से देखने को मिल जाते हैं। इसमें हम लोग इन बातों को डिस्कस कर रहे होंगे कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं उनकी सीमाएं जो हैं किन किन भारत के राज्यों से मिलती है, किस देश के साथ सबसे बड़ी सीमा रेखा लगती है, किसके साथ सबसे छोटी लगती है, किन देशों के साथ कितनी सीमा लगती है, या फिर भारत के कौन-कौन से राज्य जो है उनके साथ में जो सीमा रेखाएं लगती हैं वो किस-किस नाम से जानी जाती हैं। तो ये सारी बातें हम लोग आज के इस डिस्कशन में समझ रहे होंगे। तो चलिए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। जो हमारी geography की पहली क्लास थी उसमें हम लोगों ने देखा था कि वर्ल्ड ग्लोब पे जो भारत की अवस्थिति है यानी लोकेशन है वो ये जीरो डिग्री इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा के उत्तरी साइड में है और जीरो डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है उसके पूर्वी साइड में है। तो ये हमारी इंडिया की लोकेशन है। आइए इसी को आज हम लोग MAP पे देखते हैं। तो MAP पे अगर हम लोग बात करें तो देखिए वर्ल्ड का जो MAP होता है उसको हम लोग कई पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। बेसिकली उसको 7 कॉन्टिनेंट्स बोलते हैं यानी महाद्वीप। तो ये महाद्वीप जो है, महाद्वीप हम लोग वैसे बहुत डिटेल में पढ़ रहे होंगे वर्ल्ड geography की क्लास में, इसकी क्या परिभाषा है, कितने होते हैं, क्या चीज़। अभी फ़िलहाल आप ये समझिए कि वर्ल्ड को 7 भागों में बांटा जाता है, तो उसमें से एक जो है वो एशिया महाद्वीप है। एशिया महाद्वीप जो कि बेसिकली सबसे बड़ा महाद्वीप भी होता है। तो इस एशिया महाद्वीप में ही भारत अवस्थित है। अगर आप देखेंगे तो एशिया महाद्वीप का जो MAP है ये है आपका एशिया महाद्वीप। तो इस एशिया के MAP में भारत सबसे दक्षिणी साइड में है, यानी सबसे दक्षिणी हिस्सा। तो यानी कि इसको इसीलिए बोलते हैं कि ये दक्षिण एशियाई देश है। तो भारत जो है वो बेसिकली एक दक्षिण एशियाई देश है। इसीलिए आप देखे होंगे कि भारत का जो एक संगठन है दक्षेस यानी सार्क, उसका भारत एक सक्रिय सदस्य है। तो भारत दक्षिण एशियाई देशों का समूह का एक देश है और वास्तव में इसका ये सबसे बड़ा देश है, न केवल क्षेत्रफल में बल्कि जनसंख्या में भी, यानी कि एरिया और पॉपुलेशन दोनों के मुकाबले में भारत जो है इस दक्षिण एशियाई क्षेत्र का सबसे बड़ा देश है।
तो देखिए भारत जो है चूंकि इसका सबसे बड़ा देश है तो कहीं ना कहीं इसका जो प्रभाव क्षेत्र है, यानी कि भारत की जो सांस्कृतिक, भारत जो है एक प्राचीन सभ्यता रहा है। अब जब भारत प्राचीन सभ्यता रहा है तो भारत के कई सारे देश जो इसके पड़ोसी देश हैं, जैसे नेपाल हुआ, भूटान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, मालदीव्स, ये सारे देश जो है वो कहीं ना कहीं भारत के सांस्कृतिक प्रभाव क्षेत्र में शामिल थे। इसीलिए इसको जो है भारत को एक उपमहाद्वीप का दर्जा दिया जाता है। तो यानी कि चूंकि इसका प्रभाव क्षेत्र इतना विस्तृत था सांस्कृतिक रूप में कि मतलब वहाँ का खान पान, रहन सहन, बोलचाल इत्यादि में काफ़ी हद तक समानताएं थीं, इस वजह से इसको एक उपमहाद्वीप का दर्जा दिया जाता था। इस उपमहाद्वीप में अगर हम लोग देखेंगे तो कुल मिला के जो आज के जो देश, आज के जितने भी देश हैं उनमें अगर हम लोग देखेंगे तो इस महाद्वीप में अगर हम चाइना को और यहाँ म्यांमार को, इन दोनों को अगर हटा दें तो बाकी सारे पड़ोसी देश जो है वो भारत के उपमहाद्वीप के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये पाकिस्तान हो गया, इधर यहाँ पे अफगानिस्तान है, तो ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उसके बाद नेपाल, उसके बाद ये आपका देखिए भूटान, फिर बांग्लादेश, बांग्लादेश के साथ ये इंडिया तो है ही अपना, श्रीलंका, और इधर पे आपका मालदीव्स है। तो यानी कि ये सारे ही देश जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप के हिस्सा थे। तो ये करीब करीब सात देश हो गए आपके। सात देश, सात देश में देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका। ठीक है, तो ये भारतीय महाद्वीप का हिस्सा थे, भारतीय उपमहाद्वीप का। उसके बाद देखेंगे कि हम लोग इस समय अगर हम लोग बात करें कि भारत के जो निकटतम पड़ोसी देश हैं, तो यानी पड़ोसी देश कौन से हैं, तो पड़ोसी देश में हमारे फिर ये चाइना और म्यांमार भी आ जाते हैं। तो पड़ोसी देश जो हैं बेसिकली नौ हैं, भारत के पड़ोसी देश नौ हैं। अब इन नौ में देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, यहाँ पे ये कट नहीं होगा, ये चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, उसके बाद श्रीलंका और मालदीव्स, ये सारे जो है भारत के पड़ोसी देश कहे जाते हैं। लेकिन अगर इसमें हम लोग देखेंगे कि स्थलीय सीमाओं से लगे हुए, स्थलीय सीमाओं से लगे हुए कितने पड़ोसी देश हैं, तो इसमें अगर हम देखेंगे तो ये फिर से वही सात संख्या आती है, क्योंकि इसमें कौन-कौन नहीं शामिल होगा, तो मालदीव्स एंड श्रीलंका, तो मालदीव्स और श्रीलंका जो है वो इसमें नहीं शामिल होगा। देखिए मालदीव्स यहाँ से दूर है, इसी प्रकार श्रीलंका भी दूर है, तो ये कहीं ना कहीं स्थलीय सीमा जो है भारत की उससे रिलेटेड नहीं है। तो इसलिए भारत के जो निकटतम पड़ोसी देश हैं वो हैं नौ, भारत की स्थलीय सीमाओं से जुड़े हुए देश हैं वो हैं सात, ठीक है। और भारतीय उपमहाद्वीप में कितने देश हैं तो वो भी सात हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे तो भारत की जो सीमा रेखा है, अगर हम लोग बात करें कि भारत की जो सीमा है वो स्थलीय सीमा कितना है, तो स्थलीय सीमा देखिए 15,200 किलोमीटर है। ये बेसिकली जो हमें ऑफिशियल वेबसाइट से मिलता है वो डेटा मिलता है करीब 15,106 किलोमीटर, लेकिन ज़्यादातर बुक्स में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बुक्स हैं उसमें ये डिजिट दिया हुआ है 15,200, इसलिए हम लोग इन दोनों को ही मान के चलें और इन दोनों में से जो भी है अगर दोनों आ जाते हैं तो फिर 15,106 सही है, लेकिन अगर ये नहीं आता है तो 15,200 भी ठीक माना जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो भारत की स्थलीय सीमा तो है वो है 15,200, लेकिन जो भारत की जलीय सीमा है, भारत की जलीय सीमा है वो है आपकी कुल मिला के पिछहत्तर सौ सोलह, पिछहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। ये भारत की जलीय सीमा है, जिसको हम लोग आगे विस्तार से देखेंगे, पर अभी हम लोग केवल जो स्थलीय सीमा है उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो स्थलीय सीमा आपकी 15,106 किलोमीटर या 15,200 किलोमीटर है। अब देखिए हम लोग एक तरफ से अगर लेके चलें कि भारत की जो सीमाएं हैं वो सबसे बड़ी किससे हैं और सबसे छोटी किससे हैं, तो देखिए भारत की जो सीमा है उसको सबसे बड़ी जो लगती है वो लगती है बांग्लादेश के साथ में। सबसे बड़ी सीमा रेखा जो है वो बांग्लादेश के साथ में लगती है। इसको अगर हम लोग याद करने की कोई ट्रिक विकसित करना चाहें तो इसको हम लोग इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे बागची पा ने एमबीए, अब आगे आप जोड़ दीजिए एमबीए किया या जो भी एमबीए लिखा। तो देखिए ये जो है एक बुक है सुब्रतो बागची की, तो यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है बागची दा, जो बागची बंगाली लोग होते हैं तो दा लगा ही दिया जाता है, लेकिन हम लोग दा ना लगा के पा लगा रहे हैं, क्यों लगा रहे हैं वो हमें नहीं पता, बस याद करना है इसलिए लगा रहे हैं, ठीक है। तो बागची पा ने एमबीए लिखा, एमबीए लिखा। तो एमबीए जो है, एमबीए पे बुक इन्होंने बहुत फेमस बुक है वो लिखी है। तो लिखा का बेसिकली कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। इससे हम लोग ये समझेंगे कि जो भारत की सीमाएं लगती हैं सात देशों से, स्थलीय सीमाएं जो लगती हैं उनका क्रम क्या है, यानी सबसे बड़ी सीमा रेखा किससे लगती है और सबसे छोटी सीमा रेखा किससे लगती है। तो देखिए अगर हम लोग इसको इलेबोरेट करें, विस्तृत करें, तो देखिए बाग से बनता है बांग्लादेश, और बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे बड़ी सीमा रेखा लगती है। बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे बड़ी सीमा लगती है, ये लगती है करीब चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की, मतलब ये सबसे बड़ी सीमा रेखा है। उसके बाद देखिए बाग से बांग्लादेश हो गया, ची से आपका हो गया चीन। बांग्लादेश के बाद में दूसरे नंबर पे अगर सीमा रेखा लगती है तो चीन से लगती है। ध्यान दें ये सब प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं कि भारत की जो है वो सीमा किन देश, किस देश के साथ सबसे ज़्यादा लगती है। तो देखिए भारत की बांग्लादेश के साथ नंबर वन पे, उसके बाद चीन से, फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान से भी भारत की ठीक ठाक सीमा रेखा लगती है। जब ये दोनों बांग्लादेश अलग नहीं हुआ था तब भारत की सीमा रेखा सबसे ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान के साथ लगती थी, क्योंकि ये दोनों एक ही का हिस्सा थे। लेकिन जब 1971 में बांग्लादेश अलग हो गया तो फिर नंबर वन पे बांग्लादेश, फिर चीन, उसके बाद पाकिस्तान, ने से हो गया नेपाल, नेपाल, उसके बाद पांचवा हो गया आपका म्यांमार, पांचवा हो गया म्यांमार, छठा हो गया आपका भूटान, और सातवां यानी कि सबसे कम अगर किसी से लगती है तो वो लगती है अफगानिस्तान से। तो यहाँ पर मात्र ये शायद 106 किलोमीटर की ही सीमा लगती है यहाँ पे, जी हाँ 106 किलोमीटर की ये सीमा लगती है, ये अफगानिस्तान से लगती है। तो अब देखिए अगर हम लोग इसको मैप पे अध्ययन करें, फिलहाल आप ये देखिए कि सबसे ज़्यादा जो सीमा रेखा लगती है वो बांग्लादेश के साथ लगती है, सबसे कम लगती है अफगानिस्तान के साथ। ये तो आपको याद करना ज़रूरी है ही, साथ में आपको इसका क्रम भी याद करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसके क्रम से भी रिलेटेड प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि इसको आप ऑर्डर में सजाइए। ठीक है, अब हम लोग एक एक करके देखते हैं कि बांग्लादेश के साथ कितने राज्यों की सीमाएं लगती हैं। तो देखिए बांग्लादेश का जब हम लोग मैप पे देखते हैं तो कहीं ना कहीं इसके साथ जो है पांच राज्यों की सीमाएं लगती हैं जो कि सबसे ज़्यादा हैं। ठीक है, अब पांच राज्य कौन-कौन से हैं तो देखिए मैप से आप और अच्छे से समझ लेंगे। ये रहा आपका बांग्लादेश, ठीक है, ये आपका है बांग्लादेश।
अब देखिए बांग्लादेश में सबसे पहले तो ये आपका वेस्ट बंगाल हो गया, तो वेस्ट बंगाल हो गया ये पहला। उसके बाद देखिए कि आपकी असम से भी लगती है, ये यहाँ पे इतनी दूर जो है ये असम से लग रही है, तो असम या असोम इसका नया नाम है, तो असोम बोल देते हैं। फिर उसके बाद ये मेघालय, मेघालय से भी इसकी सीमा रेखा लगती है। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि ये इधर फिर से असम के साथ में लगी, उसके बाद ये त्रिपुरा से लगी, तो त्रिपुरा को जोड़ दिए इसमें, त्रिपुरा हो गया। उसके साथ ही साथ देखिए ये पीछे ये जो बांग्लादेश का हिस्सा आ रहा है ये इधर मिजोरम के साथ में लगी, तो यानी कि पांच राज्य जो जिनके साथ में बांग्लादेश की सीमा लगती है, ये वेस्ट बंगाल है, असम है, मेघालय है, फिर त्रिपुरा है, मिजोरम है। तो यहाँ पे देखिए जो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है वो है यहाँ पे मिजोरम, मिजोरम कंफ्यूजिंग है, इसलिए आप अगर चाहें तो इनको आप ना भी याद रखें। वेस्ट बंगाल तो सबको पता है कि बांग्लादेश के साथ में लगती ही है, असोम भी सब लोग गेस कर सकते हैं, मेघालय भी आराम से याद आ जाएगा, त्रिपुरा भी याद आ जाएगा, क्योंकि आप मैप इतनी बार देख चुके होंगे ये क्लास खत्म होने तक कि आपको ये चारों तो आसानी से याद रह जाएंगे। आपको जो मेन फोकस करना है वो ये याद करने में कि मिजोरम से भी लगती है, क्योंकि ये बांग्लादेश इधर थोड़ा सा निकला हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा बागची यानी चीन जो है, चीन से अगर हम लोग देखें कि चीन से हमारी जो है किस देशों के साथ में सीमा रेखा लगती है, तो किन राज्यों के साथ में चीन की सीमा रेखा लगती है, तो इसमें अगर हम देखें चाइना के साथ में, तो चाइना के साथ में भी हमारा पांच राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के साथ में सीमा रेखा लगती है, जिसमें अगर हम लोग एग्जैक्टली कहें तो चार राज्यों के साथ और प्लस एक केंद्र शासित प्रदेशों के साथ। तो आपको यहाँ पे ध्यान ये देना है कि पहले तो ऐसा था कि ये जो है आ, पांच राज्य ही थे, पांच राज्य थे, पर अब ये चार प्लस वन हो गया है। यानी कि अगर पूछता है कि चाइना के साथ कितने राज्यों की सीमा लगती है तो आपको चार बोलना है, और कितने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की तब आपको पांच बोलना है, क्योंकि ये जो पहले जम्मू कश्मीर था वो अब लद्दाख का हिस्सा हो गया है, तो इसलिए जो ये अब केंद्र शासित प्रदेश में गिना जाएगा। तो देखिए चाइना का तो याद रखना काफ़ी इजी है कि एक तो लद्दाख हो गया आपका, एक हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, ठीक है, उसके बाद ये सिक्किम हो गया और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश। तो ये तो आपका याद रखना काफ़ी इजी है। बस ये याद रखिएगा कि लद्दाख जो है वो अब यूटी हो गया है, इसलिए ये पाँच की जगह फोर प्लस वन है, ठीक है। इसके बाद देखिए कि हम लोग अगर देखें कि तीसरा नंबर बागची पा, तो यानी तीसरा नंबर जो है वो किसका है, पाकिस्तान का। तो अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के साथ में हम लोग देखते हैं कि ये थ्री प्लस टू हो गया है। अब पहले क्या था कि ये जो है फोर था, पहले ये नंबर फोर होता था, लेकिन अब ये थ्री प्लस टू हो गया है, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर जो है, जो पहले राज्य था, अब उसको दो भागों में, दो यूटीज में बांट दिया गया है। तो ये लद्दाख के साथ भी इसकी सीमा रेखा लग-, लगती है और साथ में जम्मू एंड कश्मीर के साथ में भी लगती है। दो यूटीज हो गई। उसके साथ में देखिए पंजाब के साथ में लगती है, राजस्थान के साथ में लगती है, गुजरात के साथ में लगती है। तो ये तीन हो गया। ये सब याद करने में आपको नहीं प्रॉब्लम होगी क्योंकि ये सारा जो है समझना इजी है, ये आपको वैसे भी रिकॉल हो जाएगा। बस इसमें आप ये ध्यान रखिएगा कि ये दो यूटीज़ हैं। तो अगर प्रश्न में पूछता है कि कितने राज्यों के साथ लगती है तो तीन, और कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ में लगती है तो ये हो जाएगा पाँच। ठीक है, उसके बाद देखिए कि आगे हम लोग पाकिस्तान के बाद देखते हैं कि नेपाल की किसके साथ में लगती है। तो आगे नेपाल भी जो है इजी है, ये पहले भी पाँच था, अभी भी पाँच है, और इसको समझना भी आसान है। एक उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और ये आपका सिक्किम हो गया। उसके साथ ही ये देखिए आपका ये जो पश्चिम बंगाल वाला एरिया है, ये सिक्किम यहाँ तक आ रहा है, उसके बाद ये देखिए ये पश्चिम बंगाल। तो ये आपका पांच जो है नेपाल के साथ में सीमा रेखा लगती है। उसी के साथ आप देखिए कि म्यांमार, म्यांमार के साथ में किन की कितनी सीमाएं रेखाएं लगती हैं। तो म्यांमार देखिए ये है यहाँ से पूरा। तो आप देखिए कि म्यांमार की जो सीमा रेखा लगती है वो अरुणाचल प्रदेश के साथ लगती है, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। ये आपको नॉर्थ ईस्टर्न मैप जो है आप थोड़ा सा ध्यान से देखा कीजिए, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है आमतौर पर जब बच्चे geography की शुरुआत करते हैं तो। तो देखिए अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, इन चार के साथ में म्यांमार की सीमा रेखा लगती है। इसी प्रकार जब हम भूटान की बात करें तो भूटान की भी जो है वो चार के साथ में सीमा रेखा लगती है। ये आप देख सकते हैं सिक्किम के साथ, पश्चिम बंगाल के साथ, असम के साथ, अरुणाचल प्रदेश के साथ। ठीक है, और इसके बाद अगर हम लोग अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान की सीमा रेखा केवल और केवल ये यहाँ पर लगती है हमारे लद्दाख एरिया के साथ में। ध्यान दें, पहले ये लगती थी जम्मू कश्मीर के साथ में, अब ये जम्मू कश्मीर के साथ में ना लग के, जम्मू कश्मीर तो देखिए यहीं पे इतना ख़त्म हो गया, तो अब ये लगती है लद्दाख के साथ में, और लद्दाख है यूनियन टेरिटरी। ठीक है, और ये जो है हमारा जो हिस्सा है वो दरअसल पीओके में आता है, यानी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में ये अफगानिस्तान से सीमा रेखा लगती है।
ठीक है, तो ये हम लोगों ने समझा कि किस देश के साथ कितने राज्यों के साथ में सीमाएं लगती हैं। अगर हम लोग बात करें, देखिए सबसे ज़्यादा जो सीमा लगती है वो लगती है बांग्लादेश के साथ पाँच, उसके साथ नेपाल के साथ भी पाँच लगती है। फिर उसके बाद चीन के साथ में चार लगती है, भूटान के साथ में चार लगती है और म्यांमार के साथ में चार लगती है। तो आप इन इसको थोड़ा सा याद कर लीजिएगा कि बांग्लादेश और नेपाल के साथ में पाँच पाँच, चीन, भूटान, म्यांमार के साथ में चार चार सीमा रेखा लगती है, चार चार राज्यों की। ठीक है, इसके बाद देखिए हम लोग बात करते हैं कि इन सीमा रेखाओं को क्या कहा जाता है, इसका क्या नाम है। तो आपको पता है, बहुत चर्चित है कि भारत और चीन के मध्य जो सीमा रेखा होती है उसको बोलते हैं, भारत और चीन के मध्य जो सीमा रेखा है उसको बोलते हैं मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा या मैकमोहन रेखा भी बोल दिया जाता है कई जगह। तो ये मैकमोहन रेखा जो है ये आपकी भारत और चीन के साथ में लगती है। ये 1914 में जो है ये डिसाइड हुई थी। इसी के साथ देखेंगे कि अफगानिस्तान के साथ से कौन सी सीमा रेखा लगती है, तो अफगानिस्तान के साथ ये छोटा सा ही एरिया है, यहाँ पे ये डूरंड रेखा बोलते हैं इसको, डूरंड रेखा। तो डूरंड रेखा जो है ये अफगानिस्तान के साथ में लगती है और इसको जो है अठारह सौ तिरानवे में ये एक सर मॉर्टिमर डूरंड हुए थे, उन्होंने इसको जो है ये सीमा रेखा एक समझौते के साथ में डिसाइड किया था। और ये जो सीमा रेखा थी इसमें आप देखिए कि ये पीओके से होकर गुजरती है। इसी प्रकार से जब हम लोग पाकिस्तान की देखेंगे तो पाकिस्तान और ये बांग्लादेश के साथ में जो भारत की सीमा रेखा लगती है इसको बोलते हैं red cliff, red cliff line. तो ये देखिए, ये आपको पता ही है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में वो डिसाइड की गई थी भारत और पाकिस्तान के बीच में, और इसको इसीलिए बोला जाता है एक सुपर इम्पोज्ड, सुपर इम्पोज्ड यानी अध्यारोपित सीमा रेखा, क्योंकि ये किसी थर्ड पार्टी के द्वारा हमारे ऊपर जबरन थोपी हुई थी, तो इसलिए इसको सुपर इम्पोज्ड सी बाउंड्री भी बोला जाता है। ये इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल होता है भारत पाक की सीमा रेखा। ठीक है, उसके बाद देखिए ये तो हो गया हमारे बाहर का सब सीमा रेखाएं हम लोग ने देख ली। अब थोड़ा सा इस पे अंदर से भी बात कर लें कि अंदर के जो राज्य हैं उनमें सीमा रेखा को लेकर क्या स्थिति है।
ठीक है, तो देखिए कुछ ऐसे हैं जिनको हमें ध्यान से देखना ज़रूरी है, कुछ राज्य ऐसे हैं जो कि किसी भी देश के साथ में सीमा रेखा नहीं बनाते हैं, तो आइए उनको समझ लेते हैं। तो ऐसे जो है बेसिकली पांच राज्य और दो यूटीज़ हैं। पांच राज्य, ये आप लोग साथ ही साथ नोट्स बनाते हुए चलिएगा। पांच राज्य और दो यूटीज ऐसे हैं जिनकी किसी भी देश के साथ में सीमा रेखा नहीं मिलती है। तो आप देखिएगा कि यहाँ पे तो सबकी मिल रही है, एक ये हरियाणा हुआ, तो हरियाणा हो गया ऐसा जिसकी जो है किसी के भी साथ सीमा रेखा नहीं मिलती है। इसी प्रकार से यूटी में आपका दिल्ली हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से यूटी में ही एक ये चंडीगढ़ आपका हो, चंडीगढ़ भी जो है वो भी हो गया जिसकी किसी भी देश के साथ सीमा रेखा नहीं मिलती है। तो दिल्ली चंडीगढ़ दो यूटीज तो हो गए। अब पांच राज्य में एक तो आपका हरियाणा हो गया। उसके बाद देखिए कि हरियाणा के बाद अगर हम लोग देखें तो इधर हम लोग को एक ये राज्य दिख रहा है मध्य प्रदेश, बड़ा सा राज्य, इसकी भी किसी भी देश के साथ आप देखिए सीमा रेखा नहीं है। इसी प्रकार से आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ की भी नहीं है, तो छत्तीसगढ़ भी ऐसा ही एक राज्य है। फिर देखिए आप तेलंगाना की भी नहीं है। तेलंगाना देखिए नया बना हुआ राज्य है, तो कई लोग इसकी अवस्थिति नहीं जानते हैं कि ये तट से लगा हुआ है कि नहीं है। तो आप ये चीज़ समझ लीजिए कि ये तट से लगा हुआ नहीं है और ये किसी भी देश के साथ सीमा रेखा नहीं बनाता है। इसी प्रकार से आप जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भी थोड़ा सा उसका मैप का अध्ययन कर लीजिएगा, तो ये आपके पेपर के लिहाज से इम्पोर्टेंट रहेगा। इसी प्रकार देखिए कि हम लोग देखते हैं कि एक हमारा इधर और छूट गया, यह है झारखंड। तो झारखंड की भी सीमा रेखा जो है वो किसी भी देश के साथ नहीं लगती है। लेकिन वही कुछ एक राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमा रेखा जो है एक से अधिक देशों के साथ लगती है। तो जैसे आपका लद्दाख हो गया, आप ऐसे इसको बेसिकली ऐसे माइंड मैप से आप इसको याद भी कर सकते हैं। जब आप लोग मैप का कई बार अध्ययन कर चुके होंगे इस क्लास के अंत तक, तो आपको ये सारी चीज़ें में से कुछ भी याद करने की ज़रूरत उतनी रहेगी नहीं, ठीक है। तो ये देखिए लद्दाख जो है वो मतलब ऐसा है जिसकी सीमा रेखा अफगानिस्तान से भी लगती है, पाकिस्तान से भी लगती है और चीन से भी लगती है। तो यानी इसकी तीन देशों के साथ में सीमा रेखा लगती है। इसी प्रकार से वेस्ट बंगाल है आपका। वेस्ट बंगाल का देखिए तो वेस्ट बंगाल की सीमा रेखा बांग्लादेश के साथ भी लगती है, आपके नेपाल के साथ में भी लगती है, भूटान के साथ में भी लगती है और चाइना चाइना के साथ में ये नहीं लगती है क्योंकि ये ऊपर सिक्किम आ जाता है। तो यानी वेस्ट बंगाल की भी सीमा रेखा जो है ये भी तीन देशों के साथ में लगती है।
तो लद्दाख हो गया और वेस्ट बंगाल हो गया। इसी प्रकार से अगर हम सिक्किम की बात करें, सिक्किम भी देखिए नेपाल से लग रही है, भूटान से लग रही है, चाइना से लग रही है। तो सिक्किम भी तीन देशों के साथ में सीमा रेखा लग रही है। इसी तरीके से अरुणाचल प्रदेश की देखें तो अरुणाचल प्रदेश की भी भूटान से लग रही है, चीन से लग रही है, म्यांमार से लग रही है। तो यानी जिन देशों, जिन राज्यों की तीन देशों के साथ में सीमा रेखा लग रही है, तीन देशों के साथ सीमा रेखा है, तीन देशों के साथ सीमा रेखा, उनमें आप देखिए कि लद्दाख है, लद्दाख है आपका, वेस्ट बंगाल है, सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश है। तो ये तो आपका हो गया जो भी हमारे भारत के राज्य में अंदर से हम लोग की जो स्थिति थी वो हम लोगों ने समझा। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ हम लोग और देखते हैं कि ये जो त्रिपुरा है, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है कि त्रिपुरा जो है वो इस तरफ से भी बांग्लादेश से घिरा हुआ है, इस तरफ से भी बांग्लादेश से घिरा हुआ है, इस तरफ से भी बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो अक्सर एक प्रश्न पूछ लिया जाता है कि त्रिपुरा जो है मतलब कौन सा ऐसा भारत का राज्य है जो तीन तरफ से जो है इंटरनेशनल बाउंड्री यानी एक ही देश से घिरा हुआ है या बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ देश राज्य वो कौन सा है, तीन तरफ से घिरा हुआ, तो वो है त्रिपुरा आपका। तो त्रिपुरा राज्य ऐसा है, इस पर प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। इसी प्रकार से हम लोग अगर आगे बढ़ते हैं तो हम लोग थोड़ा सा स्थिति जो है वो ये देखते हैं कि अगर समुद्र पार करके, समुद्र पार में देखा जाए तो भारत का जो सबसे निकटतम पड़ोसी देश है वो है आपका श्रीलंका। ठीक है, श्रीलंका जो है, सॉरी, श्रीलंका जो है वो आपका सबसे निकटतम पड़ोसी देश है। और ये श्रीलंका जो है वो उसमें अगर हम लोग देखें कि ये भारत से किस के द्वारा अलग हुआ है तो ये पाक स्ट्रेट जो है उसके द्वारा अलग होता है। आ, ये जो है भारत से Palk strait, P A L K strait द्वारा अलग होता है, यानी इसको Hindi में बोलते हैं पाक जल डमरू मध्य, पाक जल डमरू मध्य। ये देखिए जो जल डमरू मध्य यानी स्ट्रेट होते हैं उसका काम होता है कि दो जो स्थल क्षेत्र हैं उनको अलग करना और दो जो जल क्षेत्र हैं उनको आपस में जोड़ना। तो ये देखिए ये अलग किसको किसको करता है, तो एक तो भारत और श्रीलंका को पृथक करता है, यानी अगर हम लोग कह सकते हैं कि तमिलनाडु में और बल ये उत्तरी जो श्रीलंका है उसको ये जो है पृथक करता है। और जोड़ता किसको किसको है, तो ये पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जोड़ता है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, पाक की खाड़ी पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जोड़ता है ये। तो ये यहाँ पे है आपकी मन्नार की खाड़ी, तमिलनाडु के नीचे मन्नार की खाड़ी, और ये इधर है पाक की खाड़ी। तो ये पाक की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, ये जो है इनको ये जोड़ता है। मन्नार की खाड़ी जो है वो आपका वाइल्ड लाइफ की दृष्टि से हॉट स्पॉट कहा जाता है। हॉट स्पॉट का मतलब कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। जैव विविधता यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में जीव जंतु वहाँ पर, जलीय जीव जंतु जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। यानी और बल्कि स्पेसिफिकली कहें तो समुद्री गाय जो है वो वहाँ पे बहुत पाई जाती हैं। तो वो जो है एक हॉट स्पॉट है, इसलिए ये कई बार आपको geography में चर्चा में आएगा। तो मन्नार की खाड़ी है, और इसके बाद हम लोग देखेंगे कि ये मन्नार की खाड़ी हो गया। और ये जो है बेसिकली ये जो स्थान जुड़ा हुआ है, ये आप देखिए कि ये वाला जो स्थान जुड़ा हुआ है इसी को बोलते हैं एडाम्स ब्रिज। ये बोलते हैं इसको एडाम्स ब्रिज, यानी आदम का सेतु भी बोलते हैं इसको। एडाम्स ब्रिज, आदम का सेतु, यानी आदम के सेतु को राम सेतु भी बल्कि कई लोग बोलते हैं, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर राम जी ने इधर पे एक पुल बनाया था पत्थरों से और तब वो पार करके श्रीलंका गए थे रावण को मारने के लिए। तो देखिए ये राम सेतु या एडम्स ब्रिज, आदम का सेतु भी यहाँ पर है, और इसी पे आपका जो है वो पाम्बन द्वीप, या इसी पर आपका पाम्बन द्वीप है, पाम्बन द्वीप जिस पर कि आपका ये जो रामेश्वरम है वो स्थित है। तो रामेश्वरम कहाँ है? तो पाम्बन द्वीप पे है। रामेश्वरम पाम्बन द्वीप पे है। और पाम्बन द्वीप कहाँ है? तो वो आपका है पाक, ये एडम्स ब्रिज पे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। इसी के साथ देखिए हम लोग लगा लगे हाथ ये भी समझ लेते हैं कि ये जो पुडुचेरी है इसका क्या मामला है, ये कहाँ पर है। तो क्योंकि इस पे बेस्ड जो है प्रश्न कई बार आ जाते हैं, ध्यान दीजिए आज की क्लास में आपको जितनी भी सारी बातें बताई जा रही हैं वो सभी बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अक्सर ये कई सारे पेपरों में देखने को मिलता है। ये जो मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी वाला है, पाक जल डमरू मध्य, पाक स्ट्रेट, फिर मन्नार की खाड़ी हॉटस्पॉट, फिर पुदुचेरी का पूरा मामला, एडम्स ब्रिज, और ये कितने देशों के साथ में सीमा लग रही है, सबसे बड़ी सबसे छोटी, ये सारे ऐसे प्रश्न हैं जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है geography का। तो इसलिए इसको आप बहुत ही ध्यान से समझिएगा। इसके साथ में अगर हम लोग देख लें कि ये पुदुचेरी का जो है वो क्या मामला है, तो पुदुचेरी में हम लोग देखते हैं कि पुदुचेरी में बेसिकली चार चीज़ें आती हैं, चार जगहें आती हैं पुदुचेरी में, ये अलग-अलग जगह पर स्थित हैं, तो इसलिए इसका क्रम अक्सर पूछ दिया जाता है।
तो देखिए माहे जो है, माहे पुदुचेरी का हिस्सा है, ये स्थित है केरला में, ये आप देख रहे हैं केरला, तो माहे केरल में स्थित है। इसी प्रकार से कराईकल जो है, कराईकल भी पुदुचेरी का हिस्सा है, ये स्थित है तमिलनाडु में, और तमिलनाडु में ही जो पुदुचेरी का मेन हिस्सा है, मुख्य भाग, वो भी स्थित है। इसी प्रकार से एक भाग इसका यनम है, ये भी पुदुचेरी का हिस्सा है और ये स्थित है आंध्र प्रदेश में, आंध्रा में स्थित है। तो देखिए ये एक ऐसा यूटी है जो कि तीन राज्यों में फैला हुआ है, तीन राज्यों में इस यूटी का विस्तार है। ठीक है, वो कौन-कौन से राज्य हैं? तो आंध्र प्रदेश है, केरला है और तमिलनाडु है। ठीक है, अब इसमें एक चीज़ बस और आप लोग याद रखिए कि अगर ये आ जाए कि नॉर्थ से साउथ और साउथ से नॉर्थ में इसका क्रम सजाइए, जो पुदुचेरी के विभिन्न हिस्से हैं, ये हालांकि वैसे तो बहुत टफ प्रश्न है, लेकिन फिर भी ये अक्सर आ, मतलब इसके पूछे जाने की संभावना थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो देखिए यनम जो है वो आंध्र प्रदेश में है, ये सबको पता है कि ये पहले आएगा, यानी कि सबसे ऊपर जो है वो यमन का ही हिस्सा आएगा, ये आ गया यमन का। यनम जो है, यनम ये आंध्र प्रदेश में हो गया। उसके बाद आपका आएगा ये पुडुचेरी, पुडुचेरी तमिलनाडु, फिर माहे केरल और फिर कराईकल तमिलनाडु। तो ये इसका नॉर्थ टू साउथ में हिस्सा हो गया। अगर साउथ टू नॉर्थ में देखेंगे सबसे पहले कराईकल, फिर माहे, फिर पुडुचेरी और फिर यनम। कंफ्यूजन बेसिकली इन दोनों में होती है कि ये माहे ऊपर है कि ये, तो ये थोड़ा सा तिरछी लाइन है, ये जो है पुडुचेरी थोड़ा सा ऊपर है इसके। तो ये देखिए ये सारी बातें जो हैं वो भारत के सीमावर्ती देशों से रिलेटेड ये सारी हम लोगों ने आज डिस्कस की। और ये आप समझ लीजिए कि ये परीक्षा के लिहाज से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप इसकी सारी बातें एक अच्छे से नोट्स बना के और इसको याद करने की कोशिश कीजिएगा। MAP के भी थ्रू हमने आपको समझा दिया, जिससे कि आपको एक मैपिंग का भी आइडिया लग जाएगा और ये इससे आपको डायरेक्ट प्रश्न पेपर में देखने को मिलेंगे। जल्दी हम लोग किसी अन्य टॉपिक पर डिस्कशन के लिए आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।